Hi students, good morning, good morning to all of you. कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई भी अच्छे से चल रहा होगा। जैसे कि आपको बताइए, हमारा मैथ्स सेशन है और मैथ्स सेशन में हम लोगों ने बहुत सारे मैथ्स का डिस्ट्रिक्ट दे चुके हैं जो प्री फाइनल एग्जाम में आया हुआ था, जो आप टेस्ट पेपर का नाम से उसे जानते हैं। तो आज का जो हमारा डिस्ट्रिक्ट है वो है आपका Hojai District. Hojai District हम देखेंगे। इससे पहले हम लोगों ने चार पांच डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी मैथ्स का देख चुके हैं, जो वन से लेकर फोर्टी फाइव तक क्वेश्चंस आते हैं, जो वन मार्क्स कैरी करता है हर क्वेश्चंस को। ठीक है, तो आज हमारा Hojai District है और आज हम लोग जो देखने वाले हैं Hojai District का Part-1। और इस Part-1 में हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक। उसमें हर एक क्वेश्चन को बाय ऑप्शन दिया होगा और उस ऑप्शन के हिसाब से हमें इसे टिक करना रहता है। चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन जिस तरह दिया गया है ये आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिया जाता है। ठीक है, तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में क्या होता है कि हर आपको चार ऑप्शन दिया जाता है और चार ऑप्शन में से आपको कौन सा सही है और कौन गलत है वो आपको फाइंड आउट करके उसे टिक करना पड़ता है। तो आप डायरेक्ट इसे टिक कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसे बना के भी दिखा सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, which of the following set of the numbers are proportions. तो प्रोपोर्शंस क्या होता है, कौन सा जो इसमें इसमें प्रोपोर्शन है, जो जो चार ऑप्शन दिया है उसमें से आपको प्रोपोर्शनल निकालना है। प्रोपोर्शनल क्या होता है, जो दोनों साइड होता है वो इक्वल होना चाहिए, उसे हम लोग प्रोपोर्शनल कहते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर वन में देखिए, वन का ए अगर हम लोग ले तो जैसे टू और सिक्स दिया हुआ, टू सिक्स सिक्स और एट दिया हुआ, तो प्रोपोर्शन का मतलब होता है ये टू और ये टू जो है ये क्या में है, ये रेशियो के फॉर्म में है और यहाँ पर ऐसे दिया हुआ। एक्चुअली ओरिजिनल जो होता है ये ऐसे होगा, टू रेशियो में सिक्स और ये प्रोपोर्शन का सिंबल ये होता है और सिक्स रेशियो में एट, ये है ओरिजिनल प्रोपोर्शन। तो इसको जो हमें लिखने का जो फॉर्मेट होता है वो टू बाई सिक्स लिख सकता है और ये जो प्रोपोर्शन होता है उसे हम लोग इक्वल को सिंबल दे सकते हैं और ये सिक्स बाई एट हो गया, इसे बोलता है। ठीक है, तो आप देखिए यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, या तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज कट करके भी देख सकते हैं कि दोनों इक्वल है या नहीं। अगर हम डायरेक्ट देख सकते हैं तो यहाँ से देखिए एट इंटू टू कितना हो गया सिक्सटीन, और ये सिक्स इंटू सिक्स कितना हो गया थर्टी सिक्स। क्या ये दोनों इक्वल है? तो ये दोनों इक्वल नहीं है, तो ये प्रोपोर्शन नहीं होगा। उसी तरह बी नंबर पर हम लोग देखते हैं, बी नंबर में क्या दिया हुआ टेन रेशियो ट्वेंटी और प्रोपोर्शन जो होता है वो चार होता है और फिर थर्टी रेशियो सिक्सटी। ओके, तो यहाँ पर देखिए टेन बाई ट्वेंटी और equal to thirty by sixty. अगर इसे हम लोग कट करके देखें तो जीरो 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 जीरो, थ्री वन जा थ्री टू जा, तो यहाँ पर जो देखिए टू वन जा टू और इक्वल टू टू वन जा टू, तो यहाँ पर देखिए दोनों इक्वल है, तो ये क्या है, ये एक प्रोपोर्शन है, तो ये क्या हो जाएगा, it is a proportion, proportional ये हो जाएगा। ठीक है, तो और आगे हमें चेक करने का ज़रूरत है नहीं, ये ऑप्शन नंबर बी क्या है, ये करेक्ट है। बाकी आप चेक करिएगा फिर भी आपका प्रोपोर्शन नहीं निकलेगा, तो आपका ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि हमें यहाँ पर ही मिल गया ये प्रोपोर्शन नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर टू।
क्वेश्चन नंबर टू में क्या दिया है, the H C F of two consecutive natural number is, the H C F of two consecutive number क्या हो सकता है, वो भी नेचुरल नंबर होना चाहिए। तो देखिए कोई भी जो है नेचुरल नंबर कहाँ से स्टार्ट होता है, वन से, one two three four five dot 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 कुछ जाते रहेगा। तो टू कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर का क्या निकालना, एच सी एफ निकालना। तो देखिए दो कंसेक्यूटिव का एच सी एफ क्या हो सकता है, तो एच सी एफ का मतलब क्या होता है, एच सी एफ का मतलब होता है जो सबके अंडर है, जो सब में कॉमन पॉइंट है, उसे हम लोग एच सी एफ बोलते हैं, जो सबका कॉमन पॉइंट है। जैसे देखिए वन को कैसे लिख सकते हैं, वन इंटू वन, टू को क्या लिख सकते हैं, टू इंटू वन, थ्री को क्या लिख सकते हैं, थ्री इंटू वन। तो इसमें सब में कॉमन पॉइंट क्या होगा कि वन इस सब का क्या हो गया, कॉमन पॉइंट है। तो इसे एच सी एफ कभी भी जब पूछा जाए टू कंसेक्यूटिव, थ्री कंसेक्यूटिव, कितना भी कंसेक्यूटिव पूछ दे, लेकिन वो नेचुरल नंबर हो तो उसका जो हमेशा एच सी एफ होता है वो वन होता है। कैसे हो गया पता चला, क्योंकि कोई भी नंबर जो मल्टीप्लाई होगा वो वन से मल्टीप्लाई होगा ही होगा, चाहे वो कोई भी नेचुरल नंबर हो, चाहे वो ऑड हो, इवन हो, चाहे ये आपको कोई भी नेचुरल नंबर से आए, बट वो वन से मल्टीप्लाई होगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन क्या दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपको दिया गया which which one of the following is terminating decimal expression. तो बोल रहा कौन सा जो नंबर है वो टर्मिनेट हो जाएगा। तो इसमें भी आप देखिए क्वेश्चन नंबर जो थ्री है वो क्या दिया है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया है टर्मिनेटिंग। तो टर्मिनेटिंग होने के लिए एक रूल्स होता है, जो कोई भी रूल अगर आपको टू का पावर एम हो और फाइव का पावर एन हो, ये जो है टू और फाइव होना चाहिए, और अगर ये टू और फाइव नहीं है तो वो टर्मिनेटिंग नहीं हो सकता है। ठीक है, तो ये टू का पावर कुछ भी हो सकता है और फाइव का पावर कुछ भी हो सकता है, तो वो टर्मिनेट हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसा देख लेते हैं ऐसा कौन सा ऑप्शन। देखिए फोर्टी फाइव है, तो अगर फोर्टी फाइव को पहले ये देख लीजिए, यहाँ देखिए टू का पावर थ्री दिया हुआ है और फाइव का पावर सिक्स दिया हुआ है, यानी ये फुल्ली क्या होगा, टर्मिनेट हो जाएगा। हालांकि तो फोर्टी फाइव अब अगर आपको इसको ब्रेक कीजिएगा फोर्टी फाइव को तो कितना आ जाएगा, थ्री से फिफ्टीन, फिर थ्री से फाइव, तो ये देखिए थ्री का स्क्वायर हो जाएगा और फाइव का पावर वन हो जाएगा। तो ये क्या, ये इस फॉर्म में है क्या, टू और फाइव का फॉर्म में नहीं है, तो ये टर्मिनेट नहीं हो सकता। सिर्फ इसी में टू और फाइव, बाकी किसी में भी आपका ये के तो है सेवन का पावर स्क्वायर है, और बाकी देखिए यहाँ टू का स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर है, तो ये सब टर्मिनेट नहीं कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ यही जो पोर्शन है ये ऑप्शन बी वो टर्मिनेट होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग question number four. Next question number four क्या है, p x equal to two x square minus three x plus five, then the value of p minus one. मतलब क्या है, पी का जो वैल्यू है, पी एक्स का जो वैल्यू है वो कितना दिया हुआ है यहाँ पर, यहाँ पर पहले से गिवन है, मतलब ऐसे हम बोल सकते हैं गिवन क्या दिया है, x equal to minus one. क्यों? क्योंकि एक्स का वैल्यू है, एक्स का वैल्यू पहले से कितना दिया, माइनस वन दिया। तब पहले एक्स का वैल्यू माइनस वन दिया तो क्या हो जाएगा, two x square minus three x plus में फाइव। तो एक्स का जगह पर माइनस वन आपको पुट कर देना है। तो एक्स का जगह पर माइनस वन पुट करने पर जो भी आएगा आंसर वही हो जाएगा। तो देखिए टू एक्स का जगह पर क्या हो जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस में थ्री एक्स का जगह पर फिर से माइनस वन हो जाएगा और प्लस में फाइव हो जाएगा। तो यह वन का जो माइनस वन का जो स्क्वायर होगा वो क्या होगा, प्लस में वन हो जाएगा। क्योंकि देखिए कभी भी क्या होता है, माइनस वन इंटू माइनस वन, तो वो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और ये वन का वन हो जाएगा। तो इसीलिए माइनस किसी का भी अगर माइनस स्क्वायर है तो वो प्लस हो जाता है। तो ये टू हो गया और माइनस माइनस ये प्लस हो गया और ये थ्री और प्लस में फाइव, तो five plus three eight, eight plus two ten. तो ऑप्शन में क्या आ जाएगा, जो टेन होगा वो आंसर हो जाता है। Option number D is a correct answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the equation a one x plus b one y plus c one equal to zero then a one a two x plus b two y plus c two equal to zero. If a अगर a one by a two not equal to b one by b two then the equation will be represent. जब ये इक्वेशन दिए तो हमें किस पर रिप्रेजेंट करना चाहिए। चलिए ऑप्शन देखते हैं हम लोग इसका। तो ऑप्शन क्या है, तो ऑप्शन है पहला है coincident line, parallel line, intersecting line. तो देखिए आपको जो इसका जो आंसर हो जाएगा, जो यहाँ पर देखा जाएगा कि क्या दिया गया है, तो यहाँ पर आप अच्छे से देखिएगा कि A one by A two दिया हुआ है। क्या दिया, A one by A two not equal to B one by B two. जब भी इसको इस तरह से आपको दिया जाएगा तो इसको बोलता है हम लोग इंटरसेक्टिंग लाइन। क्या बोलता है, इंटरसेक्टिंग लाइन। क्यों? क्योंकि ये एक दूसरे को ये कट करता है, तो इंटरसेक्ट करता है, तो ये कट करने वाला लाइन को बोलता है हम लोग इंटरसेक्टिंग लाइन। तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्लियर है। अगर इसी में अगर कोइंसिडेंट लाइन रहता है तो तीनों इक्वल्स होता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग यहाँ से क्वेश्चन नंबर क्या सेवन देखेंगे। सेवन में क्या दिया हुआ, चलिए देख ही लेते हैं इसी के साथ। Question number seven, question number seven में क्या दिया हुआ है, A P N A P first ten and common difference is three then the fifth term of is. तो क्या होगा इसका पहला अगर देखिए यहाँ पर A P is the first term, first term का मतलब ए वन का वैल्यू दिया हुआ हमें टेन, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, देखिए question number seven, A one मतलब हो गया आपका फर्स्ट, सीधा ऐसे लिख देता हूँ मैं, first term, first term, first term का मतलब ए वन का वैल्यू कितना दिया हुआ हमें टेन गिवन है। The common difference is, common difference का मतलब मैं सी एम लिख देता हूँ, कॉमन डिफरेंस सी डी, और इसको डिनोट करता है ओनली डी से। तो कॉमन डिफरेंस कितना दिया हुआ है, थ्री दिया हुआ है। और फिफ्थ टर्म हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो फिफ्थ टर्म मतलब ए फिफ्थ निकालना है। तो फार्मूला क्या होता है, A plus N minus one into D. तो फर्स्ट टर्म कितना है, टेन है। अब प्लस में क्या दिया हुआ, टर्म कितना है, फिफ्थ टर्म है, तो फाइव माइनस में वन, और डी का वैल्यू कितना है, थ्री है। तो यहाँ से देखिए टेन प्लस फोर इंटू में थ्री, क्लियर है। तो यहाँ से देख सकते हैं हम लोग ten plus four into three twelve, तो ये कितना आ जाएगा, twelve plus ten twenty two. और आपका जो ए फिफ्टीन जो है, ए फिफ्थ टर्म जो कितना आ जाएगा, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं fifth term, fifth term of A P is 22। Clear है? तो 22 ऑप्शन में है, option number B is a correct answer. Clear है? अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 8 पर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 क्या दिया है देख लेते हैं। Meena went to a bank, Meena ने एक बैंक में गया और टू विड्रॉ, उसमें से पैसा निकाला कितना, 2000 रुपया। तो 2000 रुपया एक बैंक में मीना गया और वहाँ से 2000 रुपया विड्रॉ किया, उसका मतलब वहाँ से कैश ले गया, ठीक है, वहाँ से पैसा निकाला। सी, uh, सी आस्क्ड द कैशियर, उसने कैशियर को बोला कि to give her 50 rupees and 100 rupees notes only. तो उसने जो भी कैशियर था उसे क्या बोला कि उसे सिर्फ और सिर्फ 50 और 100 का नोट ही चाहिए और दूसरा कोई भी नोट्स नहीं चाहिए। Meena gots 25 notes in all, तो उसे टोटल कितना नोट्स मिलता है, 25 नोट्स पूरा मिला के मिलता है। जो टू थाउजेंड का नोट्स है वो टोटल का कितना हो गया, 25। Find the how many notes rupees 50 and 100 she received. तो बोल रहा है कि कितना नोट्स वो 50 का लिया और कितना नोट वो 100 का लिया, उसे हमको फाइंड आउट करना है। क्लियर है यहाँ से? तो यहाँ से हम लोग को ये पता करना है कि 100 का कितना था और 50 का कितना। उसी तरह ये असामिस में भी लिखा हुआ, आप यहाँ से पढ़ लीजिए, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 8 में क्या लिख सकते हैं कि Meena received, Meena received rupees 50 notes B X and, and rupees 100 notes B Y. इतना क्लियर है? तो हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन में हम लोग बोल सकते हैं, यहाँ से देख लेते हैं, ऊपर कर रहा हूँ तो ठीक है, यहाँ से according to first condition, according to first condition, ठीक है, टोटल नोट्स कितना है तो 25, तो x plus y equal to 25 होगा। और ये कौन सा इक्वेशन है, क्वेश्चन फर्स्ट हो जाएगा। और दूसरा क्या है, अकॉर्डिंग टू सेकेंड कंडीशन, वहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना है 50 का नोट और यहाँ पर कितना 100 का नोट्स, वहाँ पर तो, टोटल मिला के कितना है 2000 रुपीज़ है। तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ fifty x plus hundred Y equal to कितना रुपया है, 2000 रुपया है। इतना क्लियर है आपको, क्योंकि ये टोटल मनी कितना है 2000 रुपया ही है, तो इसका पास टोटल मनी इतना है तो ये इसका इक्वल हो जाएगा, क्योंकि टोटल जितना भी लिया होगा वो 50 का नोट लिया होगा और वाई जितना भी लिया होगा वो 100 का नोट्स लिया होगा। तो यहाँ से दोनों मिलाकर 1000 मिल जाएगा। और यहाँ से अगर हम लोग देखें तो 50 को अगर हम कॉमन ले लें तो 50 कॉमन लेने पे एक्स प्लस में टू वाई और इधर से कितना आ जाएगा 2000 ही रहने देते हैं। तो यहाँ से देखिए 0 से ये 0 कैंसिल और ये 5 से पाँचों का बीस, और यहाँ से कितना आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा। क्लियर है। तो यानी x plus two y, x plus two y का वैल्यू कितना आ गया, फोर्टी, और ये इक्वेशन सेकेंड हो गया। आगे देखते हैं कि देखिए इक्वेशन फर्स्ट भी मिल गया, इक्वेशन सेकेंड भी मिल गया, तो हम लोग इसे लिख सकते हैं equation first into one, x को माइनस करना है तो वन, तो ये क्या आ जाएगा, x plus y equal to twenty five, और फिर से लिख सकते हैं इक्वेशन टू इंटू में वन, फिर से आ जाएगा, क्या आ जाएगा, x plus two y equal to forty, ये आ जाएगा। देख लेने से दिखाई नहीं दे रहा, अब यहाँ से देखिए, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि ये सेकेंड है, इक्वेशन फर्स्ट इंटू वन, दोनों में वन वन से मल्टीप्लाई किए हैं। क्लियर है। तो यहाँ से देखिए हम लोग माइनस कर रहे हैं equation first minus equation second, तो माइनस करने पर क्या होगा, ये भी माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा और ये भी माइनस हो जाएगा, सारा का सारा माइनस हो जाएगा। तो ये एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से वाई से टू वाई से वन वाई चला जाएगा, तो सिर्फ क्या बचेगा यहाँ पर, यहाँ पर माइनस में वाई बचेगा, और यहाँ से फोर्टी में से ट्वेंटी फाइव चला जाएगा तो यहाँ से बचेगा माइनस फिफ्टीन। ओके, तो वाई वाई कैंसिल हो गया, तो वाई का वैल्यू कितना आ गया, फिफ्टीन। तो कितना आ जाएगा, वाई का वैल्यू कितना आ जाएगा, फिफ्टीन। तो यहाँ से देखिए वाई का वैल्यू अगर फिफ्टीन आता है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, पुटिंग कर सकते हैं, putting y equal to fifteen, और इन इक्वेशन, कोई भी इक्वेशन में आप पुट कर दीजिए, हम फर्स्ट में कर देते हैं पुट, तो फर्स्ट में क्या है, एक्स प्लस वाई, तो एक्स प्लस वाई का वैल्यू कितना है यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, तो वाई का वैल्यू हमारे पास कितना है फिफ्टीन। तो यहाँ पर देखिए एक्स प्लस में फिफ्टीन और इक्वल में ट्वेंटी फाइव, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस में फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा एक्स का वैल्यू टेन। तो हम एक्स का क्या मान किए थे, तो एक्स का वैल्यू जो था हमारा वो था फिफ्टी का, मतलब एक का एक्स का जो फिफ्टी का नोट्स है वो टेन निकला और जो आपका हंड्रेड का नोट्स है वो फिफ्टीन निकला। क्लियर है। तो हंड्रेड का कितना नोट्स आ गया, तो आपका फिफ्टी, यानी एक्स इक्वल टू आपका आ गया टेन और वाई इक्वल टू आ गया आपका, अ, फिफ्टीन। जो ये कितना का नोट्स था एक्स का, वो फिफ्टी रुपीज़ का नोट था, और ये कितना का नोट था, ये हंड्रेड रुपीज़ का नोट था। क्लियर है। तो चलिए ऑप्शन में देखते हैं टेन और फिफ्टीन कहाँ पर है। क्लियर है। तो क्वेश्चन में हम लोग अभी यही फाइंड आउट करना था ना। तो देखिए टेन और फिफ्टीन पूछा है कि कितना नोट्स था, तो ये देखिए टेन और फिफ्टीन था, तो option number A is a correct answer. Clear है यहाँ तक। अगर आप इसको नहीं देखें तो अच्छे से आप इसको देखिए, ये वन मार्क्स का क्वेश्चन में ही दिया गया है आपको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। नेक्स्ट है the sum of first n natural number is क्या। तो देखिए sum of first n natural number क्या होगा, तो यहाँ पर अगर हम नेचुरल नंबर देखें तो one two three four five dot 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 ये तो आते रहेगा। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो फर्स्ट टर्म ए वन का जो वैल्यू है ए वन हो जाएगा और डी का जो वैल्यू है ये भी वन हो जाएगा, और एन टर्म है, टर्म हमें पता नहीं है तो टर्म कितना हो जाएगा, टर्म तो रहेगा एन ही, है ना, एन टर्म दिया, एन नेचुरल मतलब एन टर्म, तो हमें ये नहीं पता। तो यहाँ पर क्या होगा, हम लोग फार्मूला लाएंगे, सम का फार्मूला लगाना, तो सम का फार्मूला क्या होता है, एस एन इक्वल टू होता है एन बाई टू और ये होता है two A plus N minus one into में डी, और यही आपका ये फार्मूला बन जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, एन बाई टू और टू ए का वैल्यू क्या है, ए का मतलब वन है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा two into one minus one minus N minus one and D का वैल्यू भी कितना है, वन है। क्लियर है यहाँ तक। अब यहाँ से देखिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, तो यहाँ से आ जाएगा N by two S N equal to N by two, और यहाँ से रहेगा ही आपको टू इंटू वन क्या हो जाएगा, टू ही रहेगा और यह प्लस में रहेगा और यहाँ पर एन माइनस वन हो जाएगा। क्लियर है। अगर इसको खोलते हैं बाहर तो एन बाई टू और ये हो गया two plus N minus one, ये हो जाएगा। और यहाँ से देखिए अगर टू में से वन चला जाएगा तो क्या बचेगा, तो एन बाई टू और ये बचेगा एन प्लस में वन, यही बचेगा। तो यहाँ से देख सकते हैं तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, अगर हम डायरेक्ट पूरा का पूरा ले लें तो N into N plus one और यहाँ पर नीचे में क्या आ गया, टू आ गया। तो यही बनता है आपका फॉर्मूला। क्लियर है। डायरेक्ट जो हम लोग बोल सकते हैं इसको कि एन नेचुरल नंबर का फॉर्मूला क्या होता है, तो N into N plus one by two, तो ऑप्शन नंबर सी। तो ये आप डायरेक्ट इसको याद रखना है, ठीक है। ये नहीं कि इतना बना कर दिखाएगा, इतना नहीं है। अगर आपको क्वेश्चंस में आता तो बना कर दिखाना, इसलिए मैं ये बना कर दिखाया, अदरवाइज मैं डायरेक्ट इसे टिक करने वाला था, अदरवाइज मैंने इसे आपको बना कर दिखाया। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number ten. Next question number ten है, the roots of X square plus ten plus sixteen X plus sorry minus sixty four equal to zero are. ये क्या है आपको निकालना है, ये रियल है अनइक्वल है, बहुत सारे ऑप्शन है। मैं इसको पहले फाइंड आउट करता हूँ, उसके बाद में वो ऑप्शंस भी देख लूँगा। तो रूट्स क्या है, तो ये है एक्स स्क्वायर प्लस में सिक्सटीन एक्स माइनस में sixty four equal to zero. तो इसको डिस्क्रिमिनेट अगर हम देखें तो ये कौन सा रूल ये आ जाता है, ये हो जाएगा बी स्क्वायर माइनस में फोर ए सी। तो बी स्क्वायर का मतलब क्या हो जाता है, तो बी स्क्वायर का मतलब हो जाएगा ये सिक्सटीन का स्क्वायर, ठीक है, और माइनस में फोर ए का मतलब क्या हो जाएगा, ए का मतलब हो जाएगा यहाँ पर वन। अच्छा यहाँ पर मैं निकाल के दे, दिखा देता हूँ, ए वन, ए का मतलब हो गया वन एंड बी का मतलब हो गया सिक्सटीन एंड सी का मतलब हो गया यहाँ माइनस में सिक्सटी फोर। क्लियर है। तो यहाँ पर, यहाँ पर देख लेते हैं ए, ए का मतलब हो गया वन और सी का मतलब हो गया माइनस में सिक्सटी फोर। क्लियर है। अब यहाँ पर देखिए सिक्सटीन, अभी जब भी अगर सिक्सटीन का स्क्वायर निकालेगा तो ये निकलेगा टू फिफ्टी सिक्स और यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर से मल्टीप्लाई होगा तो फोर फोर जा सिक्सटीन और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर प्लस में वन ट्वेंटी फाइव और ये भी माइनस में। क्लियर है। तो यहाँ पर माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो टू क्या हो जाएगा ये two fifty six plus two fifty six, तो ये कितना हो जाएगा, तो अगर टू फिफ्टी सिक्स और टू फिफ्टी सिक्स अगर प्लस कर दे तो फाइव वन टू हो जाएगा। और क्या ये जीरो से बड़ा, ये ग्रेटर देन जीरो है। तो जब भी जीरो से बड़ा हो जाए तो ये क्या हो जाएगा, जब जीरो से अगर ये बड़ा हो जाएगा तो ये बन जाएगा आपको रियल एंड अनइक्वल। तो ये क्या बन जाएगा, रियल एंड अनइक्वल, ठीक है। अगर ये इस फॉर्म में आएगा, अगर ग्रेटर देन, यहाँ से देख लेते हैं हम, आपको तीन केस में बता देता हूँ, ठीक है। अगर आपका कोई भी चीज़ अगर जीरो से बड़ा आ जाता है, जीरो से ग्रेटर देन जीरो है ये, ये वैल्यू, तो ये आता है रियल एंड अनइक्वल, ठीक है, रियल एंड अनइक्वल। और अगर आपका मान लेते हैं जीरो से छोटा आ जाएगा ये वैल्यू, तो ये हो जाएगा नो रियल, नो रियल। और अगर मान लेते हैं इक्वल टू जीरो आ गया तो टू इक्वल रूट्स हो जाएगा, टू इक्वल रूट्स हो जाएगा। और ये तो रियल रहेगा, टू इक्वल रियल रूट्स हो जाएगा, टू इक्वल रियल रूट हो जाएगा। तो तीन कंडीशन बनता है इसका। तो यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग कि ये जीरो से बारह आती है, क्या होगा, रियल एंड अनइक्वल। तो देख लेते हैं ऑप्शन में कौन सा है। तो देखिए रियल एंड इक्वल दिया हुआ है, हम यहाँ पर क्या निकाला, रियल एंड इक्वल होने से क्या होता है, ये वाला होता है, रियल, रियल एंड इक्वल होने से ये वाला होता है। क्या ये इक्वल टू जीरो आया, नहीं आया, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम इसका option number B. Option B में देखते हैं दिया रियल एंड अनइक्वल, तो यही हमारा निकला था, रियल एंड अनइक्वल ही निकला, रियल एंड अनइक्वल होता है तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसका question number eleven. Next question क्या दिया, if in two triangle A B C and P Q R. तो देखिए पहले पी क्यू आर को ही हम लोग बनाएंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन, ठीक है। दो ट्रायंगल बना लेता हूँ मैं, एक ट्रायंगल इधर से बनाता हूँ। क्यों पी क्यू आर बना, क्योंकि हर ऑप्शन में देखिए पी क्यू आर पहले दिया हुआ, पी क्यू आर पहले दिया, तो मैं पहले पी क्यू आर का ही वैल्यू निकाल लेता हूँ, ठीक है। पहले पी क्यू आर, फिर दूसरा का देखूंगा मैं ए बी सी के लिए, ठीक है। तो पहला क्या दिया हुआ आपका, यहाँ पर देखिए पहला दिया क्यू आर, तो क्या पहले दिया क्यू एंड आर दिया, तो यहाँ पर पहले क्यू रख दिया, ठीक है, और फिर इधर मैं are they देता हूँ। फिर यहाँ पर क्या ए एन बी दिया हुआ, तो ए एन बी का मतलब मैं इधर ए दे सकता हूँ, इधर मैं क्या दे सकता हूँ, बी दे सकता हूँ, क्लियर है। फिर देखिए यहाँ पर दिया हुआ बी सी और बी सी बराबर पी आर, तो यहाँ पर तो आपको पता है एक ही चीज़ बचता है, यहाँ पर सी बचता है और यहाँ पर पी बचता है और कुछ बचेगा ही नहीं। अब देखिए इस ट्रायंगल से क्या ये मैच हो रहा है, वो हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिए सबसे पहला दिया हुआ है पी क्यू आर, तो यहाँ से P Q R, P Q R, तो ये होना चाहिए सी ए बी, ऐसा होना चाहिए। पी क्यू आर है, ऐसे करके अगर वो ट्रायंगल ले जा रहा है पी क्यू आर, तो सी ए बी होना चाहिए, तो सी ए बी हो रहा है, है रहा, हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर वन ही क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा इसका। क्लियर है। जैसे कि ये देखिए P Q R, P Q R, तो इधर में C A B, C A B इधर से जा रहा है, तो ये भी इधर से ही जाना चाहिए, तभी ये दोनों क्या होगा, कॉन्ग्रुएंट होगा। क्लियर है। और चलिए फिर से देखते हैं question number twelve. Next question number twelve में क्या है, the distance of the point P minus six eight from the origin. देखिए कभी भी क्वेश्चन आ जाएगा, दो तीन ही क्वेश्चन आता है, distance from the origin, distance from the आपका डायरेक्ट दे देगा, या फिर दो तीन क्वेश्चन इसका पूछे आपको याद रहना चाहिए, बहुत सिंपल सी बात है। तो यहाँ से दिया हुआ है डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन दिया है, तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या दिया, पी है और एक है माइनस में सिक्स और एक है एट, तो इसको हम लोग एक्स मान लेते हैं, इसको वाई मान लेते हैं, सिंपल सी बात है। तो ये एक्स है, ये वाई है। तो डिस्टेंस फ्रॉम द ओरिजिन में जो होता है आपका, वो जो फार्मूला बनता है वो क्या बनता है आपका, ये बनता है आपका, अ, एक्स स्क्वायर और प्लस में वाई स्क्वायर, यही फार्मूला बनता है आपका, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर का मतलब माइनस सिक्स का स्क्वायर और प्लस में वाई का मतलब एट का स्क्वायर और रूट ये अंडर में रहेगा। तो सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स हो जाएगा और माइनस का अभी बार बार बोल रहा हूँ, जब भी माइनस का स्क्वायर होता है वो पॉजिटिव में आता है और ये हो जाएगा सिक्सटी फोर। अगर इस दोनों को देखें तो ये बन जाएगा आपका हंड्रेड और हंड्रेड का जो रूट अंडर आता है वो बन जाएगा आपका टेन। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आंसर, टेन आ जाएगा इसका, ठीक है। तो option number C is a correct answer, clear है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number thirteen. Next next question number thirteen में देखिए दिया हुआ है sine A by sine A equal to one by two. अगर हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर थर्टीन तो sine A equal to one by two, तो साइन ए इक्वल टू मतलब ये हो गया पी बाई एच का वैल्यू जो है वन बाई टू दिया हुआ है। तो हमें बी का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो पी का वैल्यू वन हो गया, एच का वैल्यू टू हो गया, तो बी का वैल्यू क्या होगा, तो ये बाई पाइथागोरस थ्योरम से हम लोग निकाल लेंगे। क्या होता है, H square equal to P square plus में बी स्क्वायर, ये बाई पाइथागोरस थ्योरम है। तो एच स्क्वायर का मतलब ये हो जाएगा आपका टू का स्क्वायर, तो ये हो गया पी का मतलब वन का स्क्वायर, तो प्लस में क्या हो जाएगा ये बी का स्क्वायर। क्लियर है। यहाँ से हम लोग देख सकते हैं तो यहाँ टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर हो जाएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा ये वन हो जाएगा प्लस में बी का स्क्वायर। तो फोर इधर में क्या आता है फोर माइनस में वन हो जाएगा और ये बी का स्क्वायर हो जाएगा, तो ये three equal to B square हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे रूट थ्री इक्वल टू क्या हो जाएगा, सॉरी ये हो जाएगा बी इक्वल टू क्या हो जाएगा रूट थ्री, क्योंकि ये स्क्वायर इधर आएगा तो क्या होगा रूट थ्री हो गया। तो बी का वैल्यू मिल गया, पी का वैल्यू मिल गया, एच का वैल्यू मिल गया। तो हमें क्या का फाइंड आउट क्या करना है, टू फाइंड आउट निकालना है कि हमें कोट निकालना है। तो टू फाइंड यहाँ पर लिख सकता है टू फाइंड आउट, तो फाइंड आउट क्या करना है हमको, तो फाइंड आउट करना है हमें कोट। तो कोट बराबर क्या होता है, कोट ए इक्वल टू होता है आपका P by B, sorry P by B नहीं होता, ये टेन का होता है, बी बाई पी होता है, ठीक है। कोट का होता है बी बाई पी, पी का उल्टा होता है, टेन का उल्टा होता है कोट। तो ये हो गया बी बाई पी, और बी का वैल्यू कितना है रूट थ्री, और पी का वैल्यू कितना है, पी का वैल्यू वन है, तो पी का वैल्यू वन आ गया। तो हमें वन का तो वैल्यू पता ये नहीं रहता, नीचे का कोई भी वैल्यू ऐसा मायने नहीं है, तो डायरेक्ट हम इसको क्या बोल सकते हैं ओनली रूट थ्री। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो सिर्फ और सिर्फ रूट थ्री है, तो ये है ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है। देखिए ये पी का वैल्यू वन था, एच का वैल्यू टू है और बी का वैल्यू आपका रूट थ्री आ गया। तो हम ऐसे सीधा वैल्यू, अब कोई भी वैल्यू यहाँ से पुट आउट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number fourteen. Question number fourteen में क्या दिया है, the sum of the probability of, of all elementary event and experiment is. ये इसका देखिए कभी भी जब सम ऑफ बोल दे तो हमेशा इसका आंसर क्या हो जाता है वन हो जाता है। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, सम हमेशा वन ही होगा, वन से ज़्यादा कभी भी प्रोबेबिलिटी नहीं होता है, वो हमेशा इसे जीरो से लेकर वन तक है, ये हाईएस्ट वन आ सकता है, वन से ज़्यादा नहीं हो सकता है, ठीक है।
नेक्स्ट चलिए देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है the class mark of class interval क्या हो सकता है। द क्लास इंटरवल कभी भी आपको पूछे तो, तो जो भी वैल्यू रहे 90 है, 90 और यहाँ से कितना दिया है 130 दिया, तो ये दोनों को प्लस कर दीजिए, दोनों का प्लस कर कर दो से डिवाइड दे देने से इसका आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 130 प्लस में 90, तो ये हो जाएगा वन, कितना आ जाएगा 130, और यहाँ पर हो जाएगा तो ये हो जाएगा टू थर्टी, टू थर्टी नहीं होगा टू, आ, कितना हो जा रहा है, ये सॉरी मैं आपको फिर से अभी कर रहा हूँ 130 और प्लस में ये 90 हो जाएगा, तो ये आपका 230 नहीं होगा 210 हो जाएगा, 210 हो जाएगा, अब बाई टू हो जा रहा है। तो ये कितना आ जाएगा आपको करिए, तो यहाँ से 2 से जाएगा तो ये दो टू वन जा टू और जीरो टू फाइव जा, तो ये कितना आ जाएगा 105। ये कौन सा है 105, यही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कितना आ जाएगा इसका बी हो जाएगा। यहाँ तक आपको क्लियर है। तो यहाँ पर आ जाएगा इसका एक यही सही है होगा, आपको देख लीजिएगा। देखिए आपको मैं अगर यहाँ से नहीं हुआ तो ठीक से मैं इसको करके दिखा देता हूँ। जैसे 130 हो गया और ये 90 हो गया, तो जीरो का जीरो, नौ तीन बारह, एक एक दो, सॉरी ऐसा ये ठीक है ना, नौ जीरो का जीरो हो गया, नौ और तीन बारह हो गया, हाथ में एक हो गया, एक एक दो हो गया, और इसका आधा करना है तो दो से एक one ten, sorry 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 ये गलत लग गया, मैं जोड़ने में थोड़ा सा ये कर दिया है ना। तो ये कितना हो जाएगा, मैं ठीक से इस पर करके दिखा देता हूँ अच्छा से, यहाँ से देखिए, ठीक है, मैं ये यहाँ से करके दिखा देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 15 है ना, तो ये क्या दिया हुआ है आपका 90 plus 130 divided by two, तो इस सबको जोड़ने 90 यहाँ पर मैं जोड़ लेता हूँ, 130 प्लस में 90 तो जीरो नौ तीन बारह, हाथ में एक, एक एक दो, दो सौ बीस हो गया, तो ये हो गया दो सौ बीस डिवाइडेड बाय टू, दो से एलेवन, वन वन जीरो हो जाएगा। तो ये ज-, जल्दीबाजी में ना करें, ये नहीं होगा, ये होगा, ठीक है, 110 होगा इसका आंसर। क्यों? क्योंकि जल्दीबाजी में गलती हो जाता है, तो ऑप्शन, अ, डी हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा डी। देखिए जोड़ने में थोड़ा सा गलती हुआ, ये गलती हो गया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया, number of tangent can be drawn through the point outside of circle. तो नंबर ऑफ टेंजेंट कितना से हम लोग ये कर सकते हैं, तो कितना होगा 2 होगा हार्डली। क्यों? क्योंकि देखिए एक अगर, अ, ये है सर्कल है और इस सर्कल को अगर हम लोग ये करें, एक नंबर ये कर सकते हैं जो टच होगा और यहाँ से भी एक आउटसाइड पर सर्कल करेगा तो इसका कुछ एक नाम देंगे, तो ये कितना सर्कल, एक ये टेंजेंट हो गया और एक ये टेंजेंट हो गया, तो टोटल टेंजेंट कितना हो गया 2। तो ऑप्शन कितना आ जाए, जो भी टेंजेंट रहेगा जो मैक्सिमम कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा। तो चलिए 16 का ऑप्शन देखते हैं कितना है, तो कितना ऑप्शन है, ऑप्शन इसमें हो जाएगा आपका 2। किसे समझ में आ गया ना, एक सर्कल रहेगा आपको मैक्सिमम कितना जा सकता है, तो ये 2 टेंजेंट जा सकता है, तो एक ये टेंजेंट हो गया, एक ये टेंजेंट हो गया, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका सी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17। नेक्स्ट क्वेश्चन है If the sum of area of two circle with radius, radius R one है are to है, इक्वल टू द एरिया, तो इसका इक्वल क्या है, रेडियस का है। तो दो सर्कल और तीसरा सर्कल क्या है, एक रेडी है जिसका आर, तो आर का वैल्यू हमें इसका फाइंड आउट करना है। तो देखिए तीन सर्कल इसमें दिया हुआ, तो तीन सर्कल, दो सर्कल को वैसा सिंपल से समझिए कि एक दो सर्कल है और इसको दो जोड़ने पर ये तीसरा सर्कल का इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है, ये तीसरा ऐसे है एक्चुअली। तो यहाँ पर देखिए पहला सर्कल का दिया है आर वन, दूसरा सर्कल है are to और तीसरा सर्कल है ओनली are, ठीक है। तो ये मतलब मान लेते हैं ये आर वन है, ये are to है और ये ओनली are है, ये कैपिटल बड़ा है तो ये are they दिया है, ये आर वन है, ये are to, और ये दोनों किसका इक्वल है, ये इसका इक्वल दिया। तो यहाँ पर हम लोग को पता है एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है आपका, ये होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर वन का स्क्वायर हो जाएगा। अब प्लस में फिर से क्या हो जाएगा पाई, दूसरा का क्या हो जाएगा पाई are to का स्क्वायर हो जाएगा, और तीसरा का क्या हो जाएगा पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि ये ओनली are है। क्लियर यहाँ तक। और यहाँ से आपको पता है कि यहाँ से दोनों में पाई है तो पाई को हम क्या करें, कॉमन ले सकते हैं, तो आर वन का स्क्वायर हो जाएगा प्लस में are to का भी स्क्वायर हो जाएगा और इधर में पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। तो ये पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा आर वन का स्क्वायर प्लस में are to का स्क्वायर हो जाएगा और इक्वल टू आर स्क्वायर हो जाएगा। तो देखिए ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो ये मैच कर रहा है, तो यहाँ पर देखिए आर वन का स्क्वायर प्लस are to का स्क्वायर और इक्वल टू आर स्क्वायर, तो option number B is a correct answer. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18। नेक्स्ट क्वेश्चन कितना दिया हुआ है, the maximum number of parallel tangent of circle. तो देखिए पैरेलल, कभी भी आपका पैरेलल वर्ड मिल जाए तो क्या हो जाता है कि एक सर्कल में कितना आ जाता है, पैरेलल मैक्सिमम 2 होता है, मैक्सिमम कितना आ जाएगा 2 होगा, तो ऑप्शन नंबर ए 2 हो जाएगा। क्लियर है। तो एक नंबर ये टेंजेंट हो गया, एक इधर से ये टेंजेंट हो गया, तो दो टेंजेंट ही मैक्सिमम आपका पैरेलल हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो ये आपको ध्यान होना चाहिए। तो ये कितना नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 18 है और ये आपका क्वेश्चन 18 का सोल्यूशन हो गया। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ, if the, if R is the radius of a sphere, R का एक रेडियस स्फीयर है, then the surface area of sphere का, तो देखिए total surface area of sphere है या फिर स्फीयर होता है, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर. तो ये सीधा सीधा फॉर्मूला बनता है, तो ये ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ये 1 हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 20 और आज का लास्ट क्वेश्चन है इसका। तो 30 मिनट्स का वीडियो ऑलरेडी बन चुका है और ये हम फटाफट इसे बनाकर आपको सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का Part-1 का जो आपका सामने दे, the cylinder, a cylinder and a cone, एक सिलेंडर है और एक कोन है, दोनों का क्या है इक्वल है बेस और सब सब, तो उसका वॉल्यूम निकालना है। तो देखिए एक सिलेंडर पहले मैं ले लेता हूँ, पहले एक सिलेंडर, तो पहले मैं एक यहाँ पर लिख देता हूँ सिलेंडर और एक साइड लिख देता हूँ मैं कोन, ठीक है। और दोनों का सब चीज़ बराबर है तो सीधा मैं वॉल्यूम पर ही आ जाता हूँ, ठीक है। वॉल्यूम क्या है इसका, क्या हो जाता है पाई R square H होता है और इसका होता है one by three pi R square H. तो इसका भी रेडियस सेम है, इसका भी रेडियस सेम है, इसका तो ये हम कर कैंसिल कर रहे हैं। पाई का वैल्यू सेम ही होता है, आर का वैल्यू भी सेम ही है। तो यहाँ ये रूट थ्री क्या, ओनली थ्री क्या इस साइड आ जाएगा तो थ्री हो जाएगा, ये वन हो जाएगा और हमारा जो वॉल्यूम का जो रेशियो है वो क्या बन जाएगा, थ्री एस टू वन हो जाएगा। और ये ऑप्शन नंबर वन इसी के साथ ये हो गया वीडियो आपका कंप्लीट। अगर ये वीडियो थोड़ा भी आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। क्लियर है? और थोड़ा भी अच्छा लगा है तो इसे कीजिए और जिससे हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। हम इस चैनल पर अभी तक नए हैं, आपको पता ही है। चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।